आज मौसम बहुत खूब सूरत हो रखा है पाड़ों पे हलके हलके अच्छी खासी बादल तर रहे हैं तो पूरा मौंटेन साफ साफ दिखाई नहीं दे रहा हैं तो रात से ही बारिस हो रही थी और अभी भी हलकी फुलकी बुन्दा बांदी हो रही है अलो दोस्तों मेरे चैनल सत्तो जर्णी में आपका स्वागत है तो आज का मौसम तो स्वाब ना हो रखा है अलके अलकी मुंदा बांदी हो रही है रात भड़ तो बारिस होई तो आज है फर्स्ट अप्रेल तो लगभग एक सप्ता ऐसा ही मौसम रहने का नुमान है अलके बा मनाली के चार और उचे उच्चे जो अंटेंट टॉप है रोतांग पास है बारा लाचा पास है उदर हलकी हलकी बरबारी भी है और बारी भी है जैसा मौसम का अनुमान है बहुत सारे लोगों का कॉमेंट सेक्शन में सावाल रहता है कि मनाली घूमने आए तो सबसे बेहतर क्या रहेगा तूर पैकेज लेके आए घूमने के लिए तूर ट्रेवल के द्वारा यह खुद से आए और मनाली को घूमें तो इनके संबंद में डिटेल जानकारी आप लोगों के साथ सेर करूंगा तूर पैकेज लेके आएंगे तो उसका क्या ड्राइबांटेज होगा उसका क्या drawback है और यह आप खुद से विजित करेंगे प्लान करके उसका क्या advantage है उसका क्या drawback हो सकता है मनाली में Peak Season लगबग start हो गया है तो मनाली में जो season start होता है Peak Season April मंई और June का रहता है और मही सबसे ज्जाधा Peak season वाला रहता है तो मही के महिने में ज़्यादत दो लोग गूमने के लिए आते हैं मनाली में अप्रेल से स्टार्ट होना चालो हो जाता है क्योंकि उत्तर भारत में देखेंगे दिल्ली या बाकी उस तरफ में गर्मी स्टार्ट हो जाती है और अप्रेल के बाद तो एक्जाम भी फिनिस हो ज जाता है घुमने के लिए और बात करूं कि यदि आपना चाहते हैं मनाली घुमने के लिए तो से क्या लेकर आए है तो प्रेले में बता देता हूं कि खुद से प्लान करेंगे तो पीक सीसे में क्या खर्चें आएंगे आपको दिल्ली से मनाली आएंगे मनाली में होटल में स्टे करेंगे लोकल टूर गुमेंगे या फिर आप टैक्सी लेकर दिल्ली से यह दी मनाली आते हैं तो सबसे अच्छा माधियम होता है लोग बस से आना पसंद करते हैं 80% बहुत सारी प्राइवेट इसी वॉलव बस से चलती है सरकारी बस से चलती हमाचल गवर्मेंट की आइस बीटी कस्मीरी गेट से डारेक्ट दिल्ली से मनाली के लिए उसका किराया लगभग डॉट कॉम या और भी दूसरे वेब साइट हैं तो अधर जाएंगे तो आपको किराया पता चल जाएगा कितना किराया है उसका तो आजकल तो किराया महंगा हो रखा है तो लगभग आप दिल्ली से विजिट करेंगे मनाली तो दो हजार दाइएजार तीन हजार चेक कर सकते तो लगभग डबल हो गया डबल से भी ज्यादा महंगा हो गया है वापसी में जाएगे मनाली से दिल्ली तो थोड़ा सस्ता पढ़ेगा ऑटल की बात करो तो पीक सीजन स्टार्ट होते ही होटल का टेरिब भी महंगा हो जाता ठीक ठाक होटल भी लेंगे में आप रहने ला सारे प्रेटफोरम में सच कर सकते हैं प्राइस कर सकते हैं रिव्यू पढ़िए लोकेसिंघ आपको किस लोकेशन में रहना है तो मॉंटेन वीव चाहिए तो सिमUMी साब भिस लोकेशिन में मेनाली投 Lucky के पास में सेर कर दूंगा बेस्ट लोकेशन टू स्टे इन मनाली उस वीडियो को देख सकते हैं और डिसाइड कर सकते हैं आपको किस लोकेशन में रहना है कौन सा बेस्ट है अब बात करें घूमेंगे कैसे यह स्कूर्टी और बाइक हायर करेंगे तो स्कूर्टी 800 के एवरेज मिल बाइक आपको 1200-1500 के रेट में बुलेट मतलब रॉयल इंफिल्ड मिल जागा हिमालियन तो 1500-1700-1800 के रेंज में आपको मिलेगा और घूमने का प्लान बता दूं दो दिन का प्लान मैं आप लोंके साथ डिसक्स कर रहा हूं तो कोशिश करें लोकल प्लेसे से घूमें जो माता मंदीर मनाली मनू टेंपल क्लब हाउस माल रोड के आसपास हैं बौद मंदीर यह घूमें ज्यादा अच्छा है क्योंकि लंबी जर्णी करके आएंगे तो फिर उस तरफ यह जाएंगे घूमने अटल टरनल उस तरफ तो फिर ज्यादा ठकाउट होगा सकेंड डेका प सीशू जाएंगे तीन किलोमीटर आगे है 43 किलोमीटर यह कोकसर जाएंगे उसी तरफ तरफ लगवग पचास किलोमीटर जाना आना हो जाएगा और वापसी में आप घूम सकते हैं सोलंग वैली को बर्फ आपको अप्रील के मैने में तो अटल टरनल और कोकसर यह सीशू के तरफ ही मिलेगा जून में बर्फ के लिए तो रोतांग पास ही जाना पड़ेगा जुलाई में और कहीं बर्फ मनाली के आसपास नहीं मिलेगा जो लगभग 50 किलोमीटर की दूरी करें लोता रोतांग पास में बाई कल आउड नहीं पहले अलाओट था जब अटल टरनल नहीं बना था अटल टरनल बनने के बाद सिर्फ वोडविलर को ही आलाउट करते हैं रोतांग पास जाने के लिए टक्सी करेंगे तो टेक्सिवाले खुद पर मिट बनावाल ले थे खुद अपने से और अपनी काड लेके जाएंगे तो आपको खुद पर्मिट बरवाना पड़ेगा एक दिन एडवांस में कल जाना है तो आज भी बरवाना पड़ेगा और एक बात का दियान रखे कि मंगल बार को रोतांग पास बंद रहता है तोटली क्लोज रहता है तो मं ज्यादा खर्च 500 रुपे का पेट्रोल खर्च होगा तो लगबग 2100 में दो दिन एक्स्प्लोर कर लेंगे और यह दि रॉयल इंफिल्ड लेके आप घूमेंगे तो रॉयल इंफिल्ड का बारुस है बारुद दूना चोबिस सो तो वही है लगबग 3,000-3,000 आएगा और हि लेगा तो इतना मोटा मोटा खर्चा अब बाकि आप खाना जैसा खाना खाना चाहें तो उसको पर डिपेंट करता है आपका कितना खर्चा है पिर फूड के एक्सपेंस मालो एक जन्य का मिनिममं 500-600 रुपया आए गहीं इतना खर्चा तो यह मोटा मोटा मैंने खर्चा ब दिल्ली का होटल में दो दिन का 5,000 माल ले धाय हजार के रेट के इसाब से और स्कूर्टी हायर करके यह गूमेंगे और बाइक तो उसका मोटा मोटा दो हजार उपया लगा लो इसमें खर्चा आएगा ठाने पीने का 500 रुपया मतलब दो जने का है तो दो दिन का 2,000 रुपया तो इतना मोटा मोटा खर्चा मैंने बता दिया मतलब खुद से आप गूमना चाहेंगे दो दिन का प्लान ज्यादा गूमेंगे तीसरे दिन नागर कैसल जाना चाहें या जोगनी वाटरफॉल बहुत सारे लोग और टूरिस प्लेस को भी एक्स्प्लोर करते हैं तो मैं बस इंपॉर्टन प्लेशिस के लिए बताया लोकल टूरिस प्लेस अजमें जाते हैं अचकर ख़ल तो एंटल टरणल हर कोई देखना चाहता है उदर ही बर्फ ही है सिसु में अटल टर्णल के पास या कोकसर के तरफ तो उधर ही जाना चाहते हैं तो यही टूरिस्ट रुट हो आप डिसाइड कर लें मैंने खर्चा बता दिया अधी खुद घूमेंगे तो कितना खर्चा आएगा आपको और यदि पैकेज लेके घूमना चाहते हैं तो कोसिस करें दिल्ली से आना जाना तो इंक्लूट कर लें उसके बाद यदि घूमना हो मतला होटल में स्टे करना हो फ इतना प्राइज लगबग चार्ड़ करेंगे और एक का ध्यान रखे कि यदि यहां पहुचकर बहुत सारी एक्टिवीटी भती होतीे ब colored अग इंशीन होती है बहुत और सब्सक्राइब लौी पैकेज में इंक्लूट करवाईएगा तो फिर वो महेंगा पड़ेगा काफी ज्यादा बढ़ जाएगा आपका पैकेज का रेट जो एक्टिविटी है उसे इंक्लूट बिल्कुल नहीं कराईए कुदी विजिट करिए टूरिस प्लेश को जो भी एक्टिविटी होता है बार 600 चार्ज करेंगे आप सीजन में जिप लाइन एक्रिविटी 200 रुपे में भी करवा देते हैं तो काफी अंतर हो जाता है पिक सीजन में रेट लगबग मान के चलिए डबल हो जाता है गोमने का खर्च और ऑप सीजन में वह लगबग आधा रहता है यह मैंने मोटा मोटा ब यह पता कर ले रिभीव पढ़ने कस्ट मर का कैसा है अच्छा नहीं नहीं है बहुत लोग करते हैं वह डिलिवर नहीं करते हैं अच्छे बस अभी करवाते हैं यह पासके घ्यान रखें पहले कंफिर्म कर लें रिभीव पढ़ लें उसके बाद ही किसी टूट्रेवल को जादा अच्छा रहेगा आई होप आपका जो भी डाउट था क्लियर हो गया होगा तो ट्रेवल पैकर लेकर आना चाहते हैं फिर खुद से प्लान करके घुमना चाहते हैं विजिट कर रहे हैं आप समर में पीक सीजन में मनाली में तो आई होप आपको यह इंफॉर्मेशन औ आप लोग के साथ सेर करते रहूंगा जिससे आप अपना मनाली टूर आसानी से प्लान कर सके इस चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी से कर लें इसी तरह के इंफॉर्मेटिव और ब्यूटिफुल वीडियो को देखते रहने के लिए